आप टाइटल पढ़कर मेरे चैनल तक आए हैं, उसके लिए मैं आपका दिल से thank you करती हूँ। मैं सभी का दिल से welcome करती हूँ अपने चैनल jeewan beauty tips में। गाइस, अगर आप भी प्री मैच्योर ग्रे हेयर्स की प्रॉब्लम से परेशान हैं तो आज की वीडियो स्पेशली आपके लिए है। इस वीडियो को फुल वॉच कीजिए, अगर पसंद आए तो जाते हुए लाइक शेयर जरूर करना। गाइस, घर में छोटे बच्चे हैं, बड़े हैं, मोस्टली सभी को ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, वो है जी व्हाइट हेयर्स, ग्रे हेयर्स की प्रॉब्लम। आप मार्केट वाली डाई यूज करते हैं, वो डाई कुछ ही दिनों के लिए आपके बालों पर रहती है और जाते हुए जो आपके बचे खुचे ब्लैक हेयर्स हैं उनको भी साथ में व्हाइट कर देती है। तो आपको मार्केट वाली डाई यूज नहीं करनी है, आपको घर पर ये हेयर पैक बनाकर अपने बालों पर लगाना है। इससे आपके बालों में बहुत ही अच्छी शाइन आएगी, साथ ही साथ आपके जितने भी व्हाइट हेयर्स हैं वो बिल्कुल कवर हो जाएंगे। आप एक बार इस पैक को बनाकर जरूर अपने बालों पर ट्राई कीजिए। तो चलिए देखते हैं कि आपको इस पैक को कैसे तैयार करना है। हमने इसमें कोई भी केमिकल वाली चीज यूज नहीं की है, 100% नेचुरल चीजों का यूज कर कर हमने ये पैक तैयार किया है। तो चलिए देखते हैं कि इसको कैसे बनाना है और कैसे अपने बालों पर लगाना है।
मैजिकल होममेड hairdye को बनाने के लिए आपको लेना है एक बाउल। अब आप इसमें ऐड कीजिए एलोवेरा लीव्स का पाउडर। अगर आपके पास फ्रेश एलोवेरा जेल है आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं, मार्केट वाली जेल को भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ एलोवेरा लीव्स का पाउडर। अगर आप पाउडर यूज़ करते हो तो आपको उसका ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। ये आपको किसी भी पंसारी की शॉप से या फिर ऑनलाइन बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। नेक्स्ट जो चीज़ हम इसमें ऐड करने वाले हैं वो है जी भृंगराज पाउडर। भृंगराज को आयुर्वेद में बालों का डॉक्टर कहा गया है। जिसके बाल उम्र से पहले सफ़ेद हो चुके हैं, ग्रे हेयर्स की प्रॉब्लम है, उनके लिए भृंगराज पाउडर अमृत की तरह काम करता है। ये आपके बालों को जो जड़ से वाइट हो चुके हैं धीरे धीरे ब्लैक में कन्वर्ट करना स्टार्ट कर देगा। आपको 1 टेबलस्पून भृंगराज पाउडर इसमें ऐड करना है। गाइस, ये जो हम होममेड डाई बनाकर तैयार कर रहे हैं ये हर उम्र का व्यक्ति लगा सकता है। अगर आपके बच्चों के सफ़ेद बालों की प्रॉब्लम है तो उनके बालों पर भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट मैं ले रही हूँ ब्राह्मी पाउडर। ब्राह्मी आपके बालों पर जो सफ़ेदपन आ चुका है उसको दूर करेगा, साथ ही साथ जो आपके बालों की जड़ें हैं, हेयर्स की रूट्स हैं, वो कमज़ोर पड़ चुकी हैं, उन्हें स्ट्रॉन्ग बनाएगा, आपके बालों को झड़ना रोकेगा। 1 टेबलस्पून मैंने ब्राह्मी पाउडर ऐड कर दिया है। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ हल्दी पाउडर। आपको बिल्कुल थोड़ी सी इतनी सी हल्दी इसमें ऐड कर देनी है, इससे आपके बालों का कलर बहुत ही ब्लैक कलर में आएगा। अगर आप चाहते हैं कि ब्राउन कलर तो आप हल्दी को स्किप कर दीजिए। नेक्स्ट आपको लेना है 2 टेबलस्पून हिना पाउडर और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर आपको इसका गाढ़ा थिक पेस्ट तैयार कर लेना है। और नेक्स्ट मैं बहुत ही एक अच्छी आपको बात बताने वाली हूँ कि अगर आप चाहते हैं कि इंस्टेंट ही मेहंदी आपके बालों पर कलर दें तो आपको उसके लिए क्या करना होगा। गाइज़, आपको जब मेहंदी पेस्ट तैयार कर लेना है, इसको तैयार करने के बाद आपको लेना है जी एक फॉइल पेपर। आपको इस बात का ध्यान देना है कि आपने जो पेस्ट तैयार किया है उसमें एक भी गुठली नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल इसी तरह का स्मूथ पेस्ट बनकर तैयार होना चाहिए। अब आपको फॉइल पेपर ले लेना है। जिस बर्तन में आपने ये पैक तैयार किया है उस बर्तन की शेप को आपको इस तरह से लेकर उतना उसी साइज़ का फॉइल पेपर लेकर इस तरह से इसको फोल्ड कर देना है। अब आपको इसे आधे घंटे से लेकर 1 घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देना है और उसके बाद इस पैक को अपने बालों पर अप्लाई करना है। गाइस, एक बार ये ट्रिक आप अप्लाई करके देखिएगा, इस तरह से आप कोई भी हेयर पैक तैयार करते हो तो उसका कलर आपके बालों पर बहुत ही अच्छा आएगा। अब बात करते हैं कि जिनके बालों पर ये पैक लगा रहे हैं, आप देख सकते हैं कि इनके बाल काफ़ी हद तक सफ़ेद हो चुके हैं। हेयर्स की रूट से लेकर आप देख सकते हैं कि बीच-बीच में बाल बिल्कुल सफ़ेद हैं, आधे बाल काले हैं, आधे बाल सफ़ेद। आपने जिनके बालों पर भी इस पैक को लगाना है, पहले बालों को वॉश कर लीजिए शैम्पू की हेल्प से, उसके बाद इस पैक को अप्लाई कीजिए, 1 से 1.5 घंटा रहने दीजिए और उसके बाद आपको नॉर्मल पानी से हेयर वॉश करने हैं। बहुत सारे व्यूअर्स ये बार-बार यही कमेंट करके पूछते हैं कि दी हम इस पैक को लगाने के बाद कौन सा शैम्पू यूज़ करें। तो डियर, आपको शैम्पू यूज़ नहीं करना है, आपको नॉर्मल पानी से पैक को रिमूव करना है और साथ ही साथ इस बात का ध्यान देना है कि जब आप कोई भी हेयर पैक रिमूव करते हो तो आपका जो पानी यूज़ कर रहे हैं वो ना ही ठंडा होना चाहिए और ना ही ज़्यादा गर्म, नॉर्मल टंकी वाले पानी से ही हेयर वॉश करने हैं। मैं इनके सारे बालों पर इस पैक को अप्लाई कर दूंगी। आप बेफिक्र होकर हर उम्र का व्यक्ति इस पैक को यूज़ कीजिए। हमने इसमें कोई भी केमिकल यूज़ नहीं किया है। साथ ही साथ इसमें हमने हिना ऐड की है जो कि आपके बालों पर इंस्टेंट कलर देती है। अगर आप इसे मंथ में 3 से 4 बार अप्लाई कर लेते हो तो आपके जितने भी ग्रे हेयर्स की प्रॉब्लम है वो तो दूर होगी ही, साथ ही साथ नेचुरल तरीके से आपके जो वाइट हेयर्स हैं वो बिल्कुल ब्लैक में कन्वर्ट होना स्टार्ट हो जाएंगे, क्योंकि हमने इसमें भृंगराज, ब्रह्मी, ऐड की है, जो कि बालों की जड़ों को स्ट्रॉन्ग करता है, साथ ही साथ आपके जो सफ़ेद बालों की प्रॉब्लम है उसे तो ख़त्म करता ही है। अब मैं इनके बालों पर 1 घंटा इस पैक को ऐसे ही रहने दूंगी और 1 घंटे के बाद नॉर्मल पानी से वॉश करके आपको लाइव रिजल्ट दिखा रही हूँ। आप देख सकते हैं कि वॉश करने के बाद इनके बाल बिल्कुल ब्लैक कलर में कन्वर्ट हो चुके हैं, एक भी सफ़ेद बाल आपको नज़र नहीं आएगा। इस हेयर पैक को लेकर अगर आपके मन में कोई भी डाउट है या फिर आप कोई भी क्वेश्चन मुझसे पूछना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में मुझसे कमेंट कर कर पूछ सकते हैं, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई ज़रूर दूंगी।
उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपको बहुत ही अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो जाते हुए वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए। आप हमेशा वीडियो वॉच कर लेते हैं बट वीडियो को लाइक शेयर करना भूल जाते हैं। आपके एक एक लाइक से मुझे बहुत सारी मोटिवेशन और सपोर्ट मिलती है। अपना सपोर्ट और प्यार मेरे चैनल पर इसी तरह बना के रखिए। अगर आपने अभी तक भी मेरे चैनल पर कभी विजिट नहीं किया है तो जाते हुए मेरे चैनल पर विजिट जरूर कीजिए। आपको वहां पर बहुत सारी होम रेमेडीज देखने को मिलेंगे जिसका इस्तेमाल कर कर आप नेचुरल तरीके से अपने बालों की और स्किन की केयर कर सकते हैं। इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में मुझसे कमेंट कर कर पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई आपको जरूर दूंगी। गाइस, आप जहां भी सोशल मीडिया पर एक्टिव रहते हैं, फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर, इंस्टाग्राम, वहां पर इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। तो मिलते हैं मेरी नई और नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिएगा, हमेशा खुश रहें, be positive. Thanks for watching, take care, bye bye.
Guys, आप जो ऊपर एंड स्क्रीन पर ये वीडियोस देख रहे हैं, इन्हें क्लिक कर कर वॉच कीजिए। ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है। अगर आपको स्किन से रिलेटेड या फिर हेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में मुझसे शेयर कर सकते हैं। मैं बहुत ही जल्दी उस टॉपिक पर वीडियो अपलोड करूंगी कि कैसे आपको नेचुरल तरीके से उस प्रॉब्लम से छुटकारा मिल सकता है। तो मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, take care, bye bye.